Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम class 10th math के अंतर्गत प्रश्नावली 1.4 के सभी सवाल देखेंगे। तो इसके पहले के वीडियो में हम प्रश्नावली 1.1, 1.2 और 1.3 कंप्लीट कर चुके हैं। नीचे कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए प्रश्नावली 1.4 स्टार्ट करते हैं। प्रश्नावली 1.4 का फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया गया है हमें कि बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया के मीन्स बिना भाग दिए बताइए कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार शांत हैं या अशांत आवर्ती हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। पहली बात तो बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया के बताना है, मीन्स हमें भाग नहीं करना है और हमें बताना है कि जो हमें परिमेय संख्या दी गई है, मीन्स अंश बटे हर के रूप में जो हमें संख्या दी गई है, इसके दशमलव प्रसार शांत है कि नहीं। तो सबसे पहले जान लेते हैं दशमलव प्रसार शांत कब होता है। तो जब हम किसी संख्या को भाग देते हैं, एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर जैसे हम पाँच से भाग करेंगे दस को तो क्या आएगा, पाँच दूनी दस, और ये कट जाएगा पूरा। तो यहाँ पर हुआ क्या कि ये पूरा पूरा कट गया, मीन्स पूरा पूरा डिवाइड हो गया है। तो यहाँ पर हमारा भागफल कितना आया है, दो आया है। तो ये शांत है, ये कैसा है, शांत है, क्योंकि पाँच का पहाड़ा दो बार पढ़ने पर दस पूरा पूरा मिल जा रहा है। और अगर यही आपसे कहा जाए कि तीन से भाग करिए बीस को, तो आप क्या कहेंगे, तीन छंग अट्ठारह आ जाएगा, यहाँ पर दो बचेगा, दशमलव लगाएंगे, जीरो लगाएंगे, फिर तीन छंग अट्ठारह आ जाएगा, यहाँ पर फिर से दो बचेगा, फिर जीरो लगाएंगे, फिर तीन छंग अट्ठारह आ जाएगा। तो ये प्रोसेस चलता रहेगा। तो इस प्रकार की क्रिया को हम लोग बोलते हैं अशांत दशमलव। और अगर अशांत में एक ही चीज़ बार बार रिपीट हो रहा है तो अशांत आवर्ती है, और अगर रिपीट नहीं हो रहा तो अशांत तो है ही है, लेकिन अनावर्ती कहलाएगा। तो ये पॉइंट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। तो चलिए प्रश्नावली 1.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के अंतर्गत पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है तेरह बटे इकतीस पच्चीस। तो यहाँ पर हमें बिना भाग करने बताना है कि इस परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार जो है वो शांत है कि अशांत। तो सबसे पहले ये पहला क्वेश्चन, इसमें ध्यान से मेथड सीखिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लिखते हैं कि दी गई संख्या हमारी तेरह बटे इकतीस पच्चीस है। अब यहाँ पर करना क्या है, जो हमारा हर है इकतीस पच्चीस का, इसको आपको करना है गुणनखंड, क्योंकि आपको भाग तो करना नहीं है, फिर भी आपको दशमलव प्रसार ज्ञात करना है। तो क्या करते हैं, जो हमारा हर है इसका कर लेते हैं गुणनखंड। तो इसका करेंगे गुणनखंड, क्योंकि इकाई में पाँच है तो ये हमारा पाँच से डिवाइड होगा, तो पाँच से जाएगा, पाँच छः के तीस, एक बचेगा, पाँच दूनी दस, यहाँ बारह हो गया, दो बचा, और पाँच पचा पच्चीस आ जाएगा। फिर से इसे पाँच से डिवाइड करेंगे, क्योंकि इकाई का अंक पाँच है तो पाँच एकम पाँच आ जाएगा, और यहाँ पर एक बचेगा तो पाँच दूनी दस, क्योंकि ये बारह हो गया, पाँच दूनी दस। अब यहाँ पर हमारा कितना बचा है, दो बचा है, और पच्चीस हो गया तो पाँच पचा पच्चीस हो जाएगा। फिर से इसे पाँच से डिवाइड करेंगे तो पाँच दूनी दस आ जाएगा, और यहाँ बारह है, दो बचा, पाँच पचा पच्चीस आ जाएगा, और ये पाँच पचा पच्चीस हो जाएगा, और पाँच एकम पाँच हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका हम गुणनखंड कर देते हैं। अब गुणनखंड करने के बाद यहाँ पर हमें नोट पॉइंट याद रखना है। नोट पॉइंट ये है कि यदि हमारा गुणनखंड टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम यानी दो की घात एन गुणे पाँच की घात एम के रूप का है तो हम कहेंगे कि इसका दशमलव प्रसार शांत है। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि गुणनखंड में हमारे जो हमने गुणनखंड किया है, उसमें पाँच होना चाहिए, मीन्स पाँच की घात कुछ भी हो सकती है, या फिर उसमें दो होना चाहिए, दो की घात कुछ भी हो सकती है, कुल मिला के होने तो दोनों चाहिए, लेकिन जैसे अभी हमने गुणनखंड किया है, यहाँ पर केवल पाँच है, दो तो आया नहीं तो हम क्या कहेंगे कि जो इकतीस पच्चीस है, इसका गुणनखंड है पाँच की घात कितना है? One, two, three, four, five. तो पाँच की घात यहाँ पर पाँच है। अब यहाँ तो दो है नहीं तो होता क्या है, किसी भी संख्या का पावर अगर हम ज़ीरो लगाएँ तो उसकी वैल्यू वन होती है, तो दो की पावर ज़ीरो की वैल्यू वन होगी। इसी प्रकार से अगर आपसे कहा जाए पाँच की पावर ज़ीरो की वैल्यू कितनी होगी, वन होगी। मीन्स आप किसी भी संख्या की पावर अगर ज़ीरो लगाते हैं तो वो वन हो जाता है। तो यहाँ तो दो है नहीं, तो गुणा करके दो की घात यहाँ पर ज़ीरो लिख देंगे, इसकी वैल्यू तो वन ही है, मीन्स कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो हम कहेंगे ना कि ये टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है हर का गुणनखंड, इसीलिए इसका दशमलव प्रसार जो होगा वो शांत होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि अतः अतः जो हमारा कितना संख्या है, तेरह बटे इकतीस पच्चीस का दशमलव प्रसार, दशमलव प्रसार, दशमलव प्रसार क्या है यहाँ पर, दशमलव प्रसार जो होगा इसका शांत होगा, दशमलव प्रसार शांत होगा। क्योंकि अब शांत क्यों होगा, तो शांत इसलिए होगा क्योंकि तेरह बटे इकतीस पच्चीस परिमेय संख्या के हर में, परिमेय संख्या के हर में, जो हमारी परिमेय संख्या है इसके हर में टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम का रूप प्रदर्शित है, का रूप क्या है, प्रदर्शित है। इसलिए जो हमारी परिमेय संख्या है उसका दशमलव प्रसार शांत होगा। तो इस प्रकार से फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। तो नोट पॉइंट यहाँ पर आपको याद रखना है कि यदि परिमेय संख्या के हर का अभाज्य गुणनखंड, यानी जो हमने अभाज्य गुणनखंड किया है, ये दो की घात एन इंटू पाँच की घात एम के रूप का है, जहाँ पर एन कोई संख्या है, दो की कितनी भी घात हो सकती है, एम भी कोई संख्या है, मीन्स पाँच की कितनी भी घात हो सकती है। तो अगर इस रूप का है तो हम कहेंगे कि जो हमारी परिमेय संख्या है वो शांत है। अगर इसी के साथ में यहाँ पर पाँच की घात पाँच, दो की घात जीरो के साथ में तीन आ जाता तो ये अपरिमेय हो जाता है, मीन्स एक्स्ट्रा कुछ नहीं आना चाहिए, दो और पाँच केवल इन्हीं का गुणनखंड होना चाहिए, तो दशमलव प्रसार हमारा शांत होता है। तो फर्स्ट का फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेकंड दिया गया है हमारा सत्रह बटे आठ है। इसका भी हमें बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया के दशमलव प्रसार को बताना है, शांत है कि अशांत है। तो सबसे पहले हम लोग फिर से उसी तरह लिखेंगे, यहाँ पर दी गई परिमेय संख्या सत्रह बटे आठ है। अब यहाँ पर हर का हम लोग कर लेते हैं गुणनखंड, तो हमारा हर आठ है, इसका करेंगे गुणनखंड। दो से जाएगा दो चौको आठ हो जाएगा, फिर दो से दो दूनी चार आ जाएगा, फिर दो एकम दो आ जाएगा। तो इस प्रकार से अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि आठ के आठ के अभाज्य गुणनखंड, आठ के अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड क्या है आठ का, तो यहाँ पर है आठ बराबर है दो की घात एक दो तीन, कितने, दो की घात तीन के। अब यहाँ पर आपको पाँच नहीं दिख रहा होगा, तो यहाँ पर हम गुणे करके पाँच की घात जीरो लगा लेंगे, क्योंकि हमें पता करना है दशमलव प्रसार शांत है कि अशांत है। तो आपको ध्यान रखना है कि दो या पाँच में से एक आ गया है, इसका मतलब बगल वाला जो नहीं आया है उसको आपको जीरो के रूप में लगाकर लिख लेना है, तो ये हमारा दशमलव प्रसार शांत हो जाएगा। लेकिन अगर दो के साथ में यहाँ कोई और संख्या आई होती पाँच को छोड़कर, मीन्स तीन आया होता, सात आया होता, कुछ भी आया होता, तब यहाँ पर हमारा दशमलव प्रसार जो है वो अशांत हो जाता। तो यहाँ पर हमें दिख रहा है कि आठ का जो गुणनखंड है दो की घात एन इंटू पाँच की घात एम के रूप का है, इसलिए दशमलव प्रसार हमारा शांत होगा, तो वो यहाँ पर हम लिखते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार से लिख देते हैं कि परिमेय संख्या सत्रह बटे आठ में आठ का अभाज्य गुणनखंड मीन्स हर का अभाज्य गुणनखंड टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है, अतः सत्रह बटे आठ का दशमलव प्रसार शांत होगा। तो इस प्रकार से हम लिख देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन वन का थर्ड देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन वन का थर्ड है चौंसठ बटे चार सौ पचपन। यहाँ पर भी हमें बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया के दशमलव प्रसार को शांत या अशांत ही बताना है। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे कि दी गई परिमेय संख्या चौंसठ बटे चार सौ पचपन है। अब यहाँ पर हम लोग हर का कर लेते हैं अभाज्य गुणनखंड, तो चार सौ पचपन है हमारे पास, चार सौ पचपन का करेंगे अभाज्य गुणनखंड, क्योंकि ये इकाई का अंक में पाँच आया है तो ये पाँच से डिवाइड हो जाएगा, पाँच नवा पैंतालीस हो जाएगा, पाँच एकम पाँच हो जाएगा। अब ये हमारा सात से जाएगा तो सात एकम सात हो जाएगा और यहाँ पर सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा। इसके बाद ये हमारा तेरह से डिवाइड होगा, तेरह एकम तेरह। यहाँ पर तेरह हमारी अभाज्य संख्या है इसलिए तेरह से ही डिवाइड होगी। तो यहाँ पर इसका गुणनखंड आया है पाँच गुणे सात गुणे तेरह। तो इस प्रकार से हम लिखेंगे कि परिमेय संख्या, परिमेय संख्या चौंसठ बटे चार सौ पचपन में हर, हर यहाँ पर क्या है चार सौ पचपन के अभाज्य गुणनखंड, चार सौ पचपन के अभाज्य गुणनखंड। तो क्या आए हैं अभाज्य गुणनखंड, तो अभाज्य गुणनखंड आया है पाँच गुणे सात गुणे तेरह। जो अभाज्य गुणनखंड आया है ये टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का नहीं है, वो इस प्रकार से यहाँ पर लिखते हैं।
आगे यहाँ पर हम लिखते हैं कि अतः दी गई परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार अशांत होगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर वन का जो थर्ड है हमारा ये कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन वन का फोर्थ देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ है यहाँ पर कि पंद्रह बटे सोलह सौ को हमें बताना है कि इसका दशमलव प्रसार शांत होगा कि अशांत होगा। तो सबसे पहले हम लोग करते क्या है, जो हर है सोलह सौ का इसका गुणनखंड कर लेंगे। तो ये हमारा हो जाएगा सोलह सौ, इसे हम दो से डिवाइड करेंगे तो दो अठे सोलह हो जाएगा, आठ सौ आ जाएगा। फिर इसे दो से डिवाइड करेंगे तो दो चौके आठ हो जाएगा और ये डबल ज़ीरो तो चार सौ आ जाएगा। फिर से दो से डिवाइड होगा तो हमारा दो दूनी चार यानी दो सौ आ जाएगा। फिर से दो से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर दो एकम दो यानी कि सौ आ जाएगा। फिर दो से डिवाइड करेंगे दो पंचे दस पचास आ जाएगा और इसके बाद फिर हम दो से डिवाइड करेंगे तो ये हमारा पच्चीस आ जाएगा। और अब यहाँ पर हम इसे पाँच से डिवाइड करेंगे तो पाँच पचा पच्चीस हो जाएगा और लास्ट में हो जाएगा पाँच एकम पाँच। तो इस प्रकार से हम गुणनखंड करते हैं और गुणनखंड करने पर देखते हैं कि इसका जो गुणनखंड है वो दो की घात एन इंटू पाँच की घात एम के रूप का है। अगर इस रूप का है तो दशमलव प्रसार शांत होगा और अगर दो और पाँच के अतिरिक्त कोई अन्य गुणनखंड भी आता है एक को छोड़कर तो वो हमारा अशांत दशमलव हो जाता है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं सोलह सौ ये बराबर है गुणनखंड में दो की घात देख लेते हैं कितनी है, one two three four five six यहाँ पर है तो दो की घात छः हो जाएगा गुणे पाँच की घात यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये हमारा टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि सोलह सौ जो है ये टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है, अतः पंद्रह बटे जो सोलह सौ है इसका दशमलव प्रसार शांत होगा, तो वो यहाँ पर लिखते हैं। तो यहाँ पर हम लिखते हैं कि जो पंद्रह बटे सोलह सौ है इसमें हर जो यहाँ पर सोलह सौ है इसका गुणनखंड टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है, अतः जो दशमलव प्रसार होगा वो शांत होगा। तो इस प्रकार से वन का फोर्थ भी हमारा कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन का फाइव देखते हैं। उनतीस बटे तीन सौ तैंतालीस का हमें बताना है कि दशमलव प्रसार शांत होगा कि अशांत होगा। तो यहाँ पर हम लोग करते क्या है, जो हर हमारा है तीन सौ तैंतालीस इसका गुणनखंड निकालते हैं। तो ये हमारा सात से डिवाइड होगा, कितने से डिवाइड होगा, सात से। तो यहाँ पर आ जाएगा सात चौक अट्ठाईस और सात नवाई तिरसठ आ जाएगा। फिर इसे हम सात से डिवाइड करेंगे तो सात सत्ता उनचास आ जाएगा। फिर से सात से डिवाइड होगा तो यहाँ पर एक हो जाएगा। अब यहाँ पर हम तीन सौ तैंतालीस जो हर है इसका गुणनखंड करते हैं तो देखते हैं कि टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का नहीं है, अतः ये जो टोटल दशमलव प्रसार है हमारा अशांत हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है तेईस बटे दो की घात तीन गुणे पाँच की घात दो, यह बताना है कि दशमलव प्रसार शांत होगा कि अशांत होगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं जो हर है हमारा ये टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है, अतः इसका दशमलव प्रसार क्या होगा, शांत होगा, तो वो यहाँ पर हम लिखते हैं। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सेवन है कि एक सौ उनतीस बटे दो की घात दो गुणे पाँच की घात सात गुणे सात की घात पाँच को हमें बताना है कि दशमलव प्रसार इसका शांत होगा कि अशांत होगा। तो यहाँ पर इसका दशमलव प्रसार जो होगा वो अशांत होगा, क्योंकि यहाँ पर जो हर है उसमें टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम का रूप तो दिख रहा है, लेकिन ये एक्स्ट्रा है तो ये एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए, सेवन नहीं होना चाहिए। अगर ये ना होता यहाँ पर सेवन की घात फाइव तो इसका दशमलव प्रसार शांत हो जाता। तो अब यहाँ पर हमारा दशमलव प्रसार क्या हो जाएगा, अशांत हो जाएगा। तो इसी प्रकार से हम यहाँ पर लिखते हैं कि यहाँ भिन्न का जो हर है टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का नहीं है। इस वाले क्वेश्चन में क्या लिखा जाएगा, नहीं है, अतः दशमलव प्रसार अशांत होगा। तो ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन का एट है कि छः बटे पंद्रह का हमें बताना है दशमलव प्रसार शांत होगा कि अशांत होगा। तो यहाँ पर हम लोग करते हैं पंद्रह का गुणनखंड, तो इस प्रकार से आ जाएगा यहाँ पर तीन पच्चे पंद्रह आ जाएगा और ये पाँच एकम पाँच आ जाएगा। अब यहाँ पर लिखेंगे छः बटे तीन गुणे पाँच, पंद्रह की जगह पर क्या लिख देंगे, तीन गुणे पाँच यहाँ पर लिख देंगे। अब यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि यदि आपका भिन्न कट रहा है तो आप उसे काट करके बताएंगे कि आपका दशमलव प्रसार शांत होगा कि अशांत होगा। अब यहाँ डायरेक्ट देख के नहीं कहेंगे कि टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का नहीं है। यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर तीन एकम तीन और तीन दूनी छः ये कट जाएगा, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा दो बटे पाँच। ये भिन्न किसके बराबर है, दो बटे पाँच के बराबर है। किसके, दो बटे पाँच। अब यहाँ पर कहेंगे कि जो हमारा हर है ना, ये फाइव की पावर एम और साथ ही साथ टू की पावर एन के रूप का है। यदि यहाँ पर टू नहीं है तो टू की पावर जीरो लिख सकते हैं। टू की पावर जीरो की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। किसी भी संख्या की पावर अगर आप जीरो लगाते हैं तो उसका मान एक होता है। तो इसलिए यहाँ पर हम कहेंगे कि दो बटे टू की पावर यहाँ पर जीरो इंटू फाइव की पावर वन है यहाँ पर, तो ये टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है, अतः इसका दशमलव प्रसार शांत होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे यहाँ हर, यहाँ पर हम लिखेंगे यहाँ हर टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है, रूप का है, अतः दशमलव प्रसार, अतः दशमलव प्रसार क्या होगा यहाँ पर, दशमलव प्रसार शांत होगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को आपको ध्यान से देखना है। यहाँ पर हमारा डिवाइड हो रहा था इसलिए हमने गुणनखंड करके इसको डिवाइड कर दिया। उसके बाद यहाँ पर देखा टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है कि नहीं है, तो इस क्वेश्चन में है, इसलिए दशमलव प्रसार हमारा क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है पैंतीस बटे पचास। तो यहाँ पर भी हम वही करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, जो हर है इसका गुणनखंड निकाल लेंगे पचास का। तो पचास का गुणनखंड निकालेंगे, दो से डिवाइड होगा, दो दूनी चार आ जाएगा और दो पंचे दस आ जाएगा। फिर इसे हम पाँच से डिवाइड करेंगे, पाँच पचा पच्चीस और पाँच एकम पाँच आ जाएगा। तो यहाँ से हमारा आ जाएगा पैंतीस बटे टू इंटू फाइव की पावर कितना हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, यहाँ पर दो आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि यहाँ पर हमारा टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है, यानी टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का रहेगा। यहाँ पर घातें फिर एक एक हो जाएंगी, तो तब भी जो हमारा दशमलव प्रसार होगा वो क्या होगा, शांत होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि यहाँ, यहाँ टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप में हर उपस्थित है, हर उपस्थित है, अतः, अतः क्या हो जाएगा, अतः दशमलव प्रसार, अतः दशमलव प्रसार शांत होगा। दशमलव प्रसार क्या होगा, शांत होगा, क्योंकि यदि टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप में हम हर को लिख पा रहे हैं तो हमारा दशमलव प्रसार शांत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन का टेन है कि सतहत्तर बटे हमें बताना है दशमलव प्रसार शांत होगा या अशांत।
दो सौ दस का।
तो यहाँ पर हम हर का गुणनखंड निकालेंगे, हर हमारा 210 है तो यहाँ पर दो से डिवाइड करेंगे तो दो एकम दो आ जाएगा और दो पंचे दस, बीच में जीरो लगाएंगे क्योंकि डबल अंक ले रहे हैं, तो यहाँ पर 105 आ जाएगा। अब इसे हम डिवाइड करेंगे तीन से, तो तीन तरीका नौ हो जाएगा, यहाँ पर वन कैरी जाएगा, पंद्रह हो जाएगा और तीन पचे पंद्रह हो जाएगा। अब हम इसे डिवाइड करेंगे पाँच से, पाँच सत्ते पैंतीस हो जाएगा और फिर सात एकम सात हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो हर है हमारा वो टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का है, लेकिन साथ ही साथ तीन और सात ये एक्स्ट्रा आ गया है, इसलिए दशमलव प्रसार हमारा जो क्या होगा, अशांत हो जाएगा, क्योंकि जो हर है ये टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का नहीं है। इसके यहाँ पर टू और फाइव गुणनखंड के अतिरिक्त यहाँ पर तीन और सात भी है, इसलिए ये हमारा अशांत होगा। तो यहाँ पर हम लिखते हैं, तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लिख देते हैं कि यहाँ हर का गुणनखंड टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम के रूप का नहीं है, अतः दशमलव प्रसार क्या हो जाएगा, अशांत हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर वन हमारा कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, ऊपर दिए गए प्रश्नों में उन परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार को लिखिए जो शांत हैं। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर हमने वन किया है उसमें जो जो दशमलव प्रसार शांत आए हैं उनका हमें दशमलव प्रसार भी लिखना है। तो चलिए करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट ये हमारा क्वेश्चन था जिसे हमने किया, तो हम देखते हैं इसका दशमलव प्रसार शांत था कि नहीं। तो इसका दशमलव प्रसार शांत था, तो यहाँ पर हम इसका दशमलव प्रसार भी निकालेंगे। तो यहाँ पर हमारा आया था तेरह बटे यहाँ पर हर के रूप में आ गया था इकतीस पच्चीस की जगह पर पाँच की घात पाँच गुणे दो की घात जीरो है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे पाँच की घात पाँच गुणे दो की घात जीरो। तो अभी हमने क्वेश्चन में देखा कि हमें नीचे जो हर रहेगा यहाँ दो और पाँच दोनों की घात को बराबर करना होता है, तो यहाँ पर हम इस प्रकार से करेंगे, ये हमारा हो जाएगा तेरह बटे यहाँ पर हो जाएगा पाँच की घात पाँच गुणे दो की घात जीरो की वैल्यू वन होती है, तो यहाँ पर हम दो की घात पाँच से गुणा और दो की घात पाँच से ऊपर भी गुणा करेंगे तो ये हमारा कैंसिल हो जाएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इसी प्रकार से आपको करना है, जिससे आप नीचे गुणा करेंगे उसी से आपको ऊपर भी कर देना है। तो यहाँ पर हमने दो की घात पाँच से नीचे मल्टीप्लाई किया है तो दो की घात पाँच से ऊपर भी कर दिया है। अब यहाँ पर करना क्या है आपको, यहाँ से हमारा हो जाएगा ये तेरह हो जाएगा गुणे, ये दो की घात जो पाँच ऊपर है इसको आपको खोल लेना है। तो जो दो की घात पाँच है इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको खोल देंगे तो यहाँ से हमें मिल जाएगा दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो। और नीचे आपको क्या करना है, जैसे ही आपकी घात बराबर हो जाए तो नीचे इन संख्याओं का कर लेना है गुणा। तो पाँच दूनी क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा और दस की घात कितनी लगाएंगे, पाँच लगाएंगे। अब करना क्या है, ऊपर हमें सबका गुणा कर लेना है तो यहाँ पर हम गुणा कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम गुणा करेंगे तो हमारा गुणा कितना आ जाएगा, 416 आ जाएगा। तो यहाँ पर हम 416 लिख देते हैं, बटे दस की घात पाँच आ जाएगा। तो ये हमारा हो जाएगा 416 बटे दस की घात पाँच का मतलब है कि यहाँ पर हमारे कितने जीरो हो जाएंगे, पाँच जीरो हो जाएंगे। अब यहाँ पर हम जीरो हटाएंगे और ऊपर उतने ही अंक बाद इकाई की तरफ गिनते दशमलव लगा देंगे। तो यहाँ पर one two three four five हटाएंगे, पाँच अंक बाद दशमलव लगना है तो ये हमारा हो जाएगा चार सौ सोलह, one two three four five दशमलव यहाँ लगना है तो यहाँ पर हम जीरो फिल कर देंगे। तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से फर्स्ट का जो पहला क्वेश्चन था हमारा उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो जीरो चार एक छः। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड देखते हैं कि इसका दशमलव प्रसार शांत था या अशांत था। तो यहाँ पर इसका दशमलव प्रसार शांत था तो इसलिए हम लोग इसका भी दशमलव प्रसार निकालेंगे। तो यहाँ पर हम लोग इसका सेकंड क्वेश्चन लिखते हैं दशमलव प्रसार निकालने के लिए। तो यहाँ पर हमारा सत्रह बटे आठ है। हम लोग देख लेते हैं हर को किस रूप में लिख सकते हैं। तो आठ को हम लोग लिख सकते हैं दो की घात तीन गुणे पाँच की घात जीरो के रूप में, यानी कि दो की घात तीन है हमारा। तो सत्रह हो जाएगा, यहाँ पर नीचे दो की घात तीन हो जाएगा। अब यहाँ पर दो की घात है लेकिन पाँच नहीं है, तो पाँच की घात कितना लाएंगे हम, तीन लाएंगे, तो पाँच की घात तीन ऊपर भी लिखेंगे इस प्रकार से। तो अब ये हमारा हो जाएगा सत्रह गुणे, यहाँ पर पाँच की घात तीन का मतलब है पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, नीचे हमारा क्या हो जाएगा, दो की भी घात तीन है, पाँच की भी घात तीन है, तो इन दोनों संख्याओं का कर देना है गुणा, पाँच दूनी दस हो जाएगा और इसकी घात तीन हो जाएगा, यानी कि तीन जीरो लग जाएंगे। तो इस प्रकार से हम लोग लिख देते हैं। अब ऊपर हम गुणा करेंगे तो हो जाएगा सत्रह गुणे पाँच पचा पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और नीचे आ जाएगा हमारा एक हज़ार। जब इसका मल्टीप्लाइड करेंगे तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा इक्कीस पच्चीस और नीचे हो जाएगा एक हज़ार। अब यहाँ पर हम तीन जीरो हटाएंगे और ऊपर तीन अंक बाद दशमलव लगा देंगे तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दो दशमलव एक दो पाँच। तो इस प्रकार से ये हमारा दशमलव प्रसार हो जाएगा। तो इस प्रकार से कंप्लीट हमारा ये सेकंड क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड यहाँ पर है हमारा है चौंसठ बटे चार सौ पचपन। तो इसका दशमलव प्रसार अशांत था तो इसलिए हम लोग इसको नहीं निकालेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन का फोर देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर जो हमारा फोर्थ था पहले का, यहाँ पर इसका दशमलव प्रसार शांत था, तो इसलिए हम लोग ज्ञात करेंगे कि इसका दशमलव प्रसार क्या होगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं, क्वेश्चन हमारा है पंद्रह बटे सोलह सौ का। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि सोलह सौ को हम किस रूप में लिख सकते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा पंद्रह बटे, ये हो जाएगा दो की घात छः गुणे पाँच की घात दो, तो इसे हम लिखेंगे दो की घात छः गुणे पाँच की घात दो। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर दो की घात छः है, लेकिन पाँच की घात कितना है, दो है। पाँच की भी घात यहाँ पर छः होनी चाहिए, बड़ी घात हम लोग देखते हैं तो कितना कम है, तो यहाँ पर कम है पाँच की घात चार। कितना कम है, पाँच की घात चार, क्योंकि गुणा में घातें जुड़ती हैं तो चार दो छः हो जाएगा, क्योंकि हमें छः ही लाना था। तो पाँच की घात चार से हमने नीचे गुणा किया है तो पाँच की घात चार से ऊपर भी करना पड़ेगा, तो इस प्रकार से यहाँ पर हम कर देते हैं। अब ऊपर वाले को हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे तो पंद्रह गुणे ये पाँच को हम लोग लिखेंगे चार बार, तो इस प्रकार से हम लोग लिख देते हैं। और नीचे क्या हो जाएगा, नीचे हमारा हो जाएगा दो की घात छः है ये हमारा, और ये हमारा पाँच की घात छः हो गया। तो अब यहाँ पर हमारी घात बराबर हो गई है तो संख्याओं का गुणा कर सकते हैं, तो पाँच दूनी दस, यानी दस की घात कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो यहाँ पर दस की घात हम लोग छः लिख देते हैं। अब यहाँ पर ऊपर हम लोग कर लेते हैं मल्टीप्लाई, तो ये हमारा हो जाएगा पंद्रह और गुणे पाँच पचा पच्चीस, पंचे एक सौ पच्चीस, पंचे छः सौ पच्चीस आ जाएगा, और नीचे दस की घात छः आ जाएगा। अब इसे हम लोग और मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा nine three seven five multiplied करने पर, और नीचे दस की घात छः है यानी कि यहाँ पर सिक्स जीरो है। तो इस प्रकार से हम लोग सिक्स जीरो को हटाएंगे तो यहाँ पर छः अंक बाद दशमलव लगेगा, तो one two three four five यहाँ पर दशमलव लगेगा, यहाँ जीरो लगा देंगे। तो इस प्रकार से दशमलव प्रसार हमारा हो जाएगा zero point zero nine three seven five, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। तो इस प्रकार से पहले का फोर्थ का जो हमारा दशमलव प्रसार का मान होगा इस प्रकार से आ जाता है zero point zero nine three seven five. Next question number one का फिफ्थ है, तो इसका दशमलव प्रसार अशांत है, तो इसलिए हम लोग इसका मान ज्ञात नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन का सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का सिक्स का हमारा दशमलव प्रसार शांत है, तो इसलिए इसका हम लोग मान ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन नंबर वन का सिक्स देखते हैं, तेईस बटे दो की घात तीन गुणे पाँच की घात दो। तो दो की घात तीन है और पाँच की घात कितनी है, दो है, यानी पाँच की घात भी तीन हो जाए तो हमारा घात बराबर हो जाएगा। तो एक पाँच की कमी है, पाँच की घात एक की कमी है, तो पाँच से गुणा करेंगे तो ऊपर भी करेंगे। यहाँ पर तेईस पंचे हमारा एक सौ पंद्रह हो जाएगा और नीचे हो जाएगा दो की घात तीन गुणे पाँच की घात कितना बन जाएगा, तीन बन जाएगा। तो अब ये हमारा हो जाएगा एक सौ पंद्रह बटे पाँच दूनी दस और इसकी घात तीन हो जाएगा, यानी कि नीचे हमारा एक हज़ार आ जाएगा। तो इस प्रकार से लिख देते हैं। अब तीन जीरो हटाएंगे और ऊपर तीन अंक बाद दशमलव लगा देंगे, तो इस प्रकार से हमारा आंसर हो जाएगा zero point one one five question number one के सिक्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन का दशमलव प्रसार अशांत है, तो इसलिए इसे हम लोग ज्ञात नहीं करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है छः बटे पंद्रह का दशमलव प्रसार यहाँ पर शांत है तो इसे भी हम लोग ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट छः बटे पंद्रह है। तो यहाँ पर ये हमारा हो जाएगा छः बटे पंद्रह को हम लोग यहाँ गुणनखंड के रूप में लिखेंगे। तो गुणनखंड हमारा तीन गुणे पाँच था तो यहाँ पर हम लिख लेंगे तीन गुणे पाँच। तीन एकम तीन तीन दूनी छः, यानी कि हमारा दो बटे पाँच आ जाएगा। अब यहाँ पर नीचे दो की घात नहीं है, इसलिए दो की घात यहाँ पर हम लोग लिखेंगे एक, क्योंकि पाँच की घात एक है तो दो की भी घात एक हमने लिखा, दो से हमने गुणा किया तो दो से गुणा ऊपर भी करेंगे हम दो की घात एक से। तो इस प्रकार से दो दूनी ऊपर चार हो जाएगा और नीचे हो जाएगा पाँच दूनी दस। यहाँ पर नीचे एक जीरो है, जीरो हटाएंगे तो ऊपर एक अंक बाद दशमलव लगेगा तो हमारा आंसर आ जाएगा जीरो दशमलव चार। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा जीरो दशमलव चार यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन के एट का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा पैंतीस बटे पचास, तो इसका भी दशमलव प्रसार शांत है, इसलिए इसको भी हम लोग सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार से हम लोग पचास का गुणनखंड लिख लेंगे तो हो जाएगा पैंतीस बटे दो गुणे पाँच गुणे पाँच, ये हमारा गुणनखंड है। अब यहाँ पर पाँच से काटेंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, तो ये हो जाएगा सात बटे दो गुणे पाँच। तो यहाँ पर दो की भी घात एक है और पाँच की भी घात एक है, तो यहाँ पर हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा, ये हो जाएगा सात बटे पाँच दूनी दस हो जाएगा। और यहाँ पर जब इसको हम हटाएंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा जीरो दशमलव सात, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा सतहत्तर बटे दो सौ दस, तो इसका दशमलव प्रसार अशांत था, इसलिए इसे हमें ज्ञात नहीं करना है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर टू भी हमारा कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड है, कुछ वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार नीचे दर्शाए गए हैं। प्रत्येक स्थिति के लिए निर्धारित कीजिए कि यह संख्या परिमेय संख्या है या नहीं। यदि यह परिमेय संख्या है और p बटे q के रूप की है तो q के अभाज्य गुणनखंडों के बारे में आप क्या कह सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि दशमलव प्रसार जो हमारा होता है वो कब परिमेय होता है और कब अपरिमेय होता है। बात करें अगर हम परिमेय संख्या के लिए, तो यदि किसी संख्या का दशमलव प्रसार शांत हो, दशमलव प्रसार क्या हो, शांत हो, तो वह संख्या हमारी परिमेय संख्या होगी। साथ ही साथ यदि किसी संख्या का दशमलव प्रसार अशांत हो लेकिन अगर आवर्ती है तो वो भी संख्या हमारी क्या होगी, परिमेय संख्या होगी। अगर हम बात करें अपरिमेय संख्या की, तो जो अपरिमेय संख्या होते हैं इनका दशमलव प्रसार अशांत होता है और अशांत के साथ में आपको याद रखना है अनावर्ती होता है। अशांत और अनावर्ती होता है तो संख्या हमारी अपरिमेय हो जाती है। तो शांत का मतलब होता है कि यदि किसी संख्या से किसी संख्या को डिवाइड किया जाए तो पूरा का पूरा कट जाए, तब हमारा शांत हो जाएगा। अशांत है लेकिन आवर्ती है, आवर्ती होने का मतलब है किसी संख्या पर बार लग जाए कि वही संख्या बार बार रिपीट हो रही है, तब भी हमारा दशमलव प्रसार जो होगा वो परिमेय संख्या हो जाएगी। और अगर अपरिमेय की बात करें तो इसमें अंत नहीं होता है, इसमें संख्या कहाँ तक जाएगी ये कह नहीं सकते, अनावर्ती होती है तो ये हमारी अपरिमेय हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरे का फर्स्ट देखते हैं। तो तीसरे का फर्स्ट क्वेश्चन है तैंतालीस दशमलव एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ।
तो यहाँ पर देखते हैं कि इसका दशमलव प्रसार शांत है, यानी आगे डॉट डॉट नहीं लिखा है, ये नौ तक जाने पर यह शांत हो गया है, तो इसका दशमलव प्रसार क्या है, शांत है, इसलिए यह संख्या हमारी परिमेय होगी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि उपरोक्त दी गई संख्या का दशमलव प्रसार जो है ये शांत है, इसलिए यह संख्या हमारी परिमेय होगी। तो इस प्रकार से हम लोग लिख देते हैं कि इसका दशमलव प्रसार शांत है, इसलिए यह एक परिमेय संख्या है। अगर हम बात करें इसे p बटे क्यू के रूप में लिखने की, तो इसे हम इस प्रकार से लिखेंगे, तैंतालीस लिखेंगे, साथ ही साथ यहाँ दशमलव हटाएंगे, यहाँ पर जितने अंक पीछे आए हैं हर में उतने ही जीरो लग जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा one two three four five six seven eight nine, और यहाँ पर नीचे हमारा एक आ जाएगा, इसके साथ में जीरो लगाएंगे हम, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो यहाँ पर नाइन जीरो लग जाएगा, यानी दस की घात कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम इसे लिख देते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा हो जाएगा four three one two three four five six seven eight nine upon यहाँ पर नीचे आ जाएगा, इसे हम लिख सकते हैं टू की पावर नाइन इंटू फाइव की पावर नाइन के रूप का। तो ये हमारा गुणनखंड हो गया हर का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीसरे का सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरे का सेकंड हमारा कुछ इस प्रकार से दिया गया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर दशमलव के बाद ये 120 आया है, फिर 1200 आया है, एक जीरो और बढ़ गया, इसके बाद 12000। तो यहाँ पर जीरो बढ़ते जा रहे हैं और इसका अंत नहीं होना है, यानी ये शांत नहीं है, अशांत है। अशांत होने के साथ साथ ये आवर्ती भी नहीं है, अनावर्ती है, क्योंकि ये बढ़ता जा रहा है तो अनावर्ती है। तो यदि दशमलव प्रसार अशांत तथा अनावर्ती है तो इस प्रकार से यह हमारी अपरिमेय संख्या हो जाएगी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इसका दशमलव प्रसार, इसका दशमलव प्रसार अशांत तथा अनावर्ती है, अतः यह एक अपरिमेय संख्या है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लिख देते हैं। तो इस प्रकार से तीसरे का सेकंड क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट तीसरे का थर्ड नंबर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड का यहाँ पर थर्ड है तैंतालीस दशमलव बार लगा है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ पर। तो यहाँ पर इसका दशमलव प्रसार जो होगा वो अशांत होगा। वो कैसा होगा, अशांत तो होगा क्योंकि बार लगा है, लेकिन साथ ही साथ आवर्ती भी है, तो इसलिए यह एक परिमेय संख्या हो जाएगी। या क्या हो जाएगी, परिमेय संख्या हो जाएगी। तो यहाँ पर हम लिखते हैं, तो इस प्रकार से यहाँ पर लिख देते हैं। साथ ही साथ हमें इसका हर का मान भी निकालना है। तो यहाँ पर करते क्या है, जो क्वेश्चन में दिया गया इसे हम एक्स मान लेते हैं। तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा तैंतालीस दशमलव एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इस प्रकार से इसे हम लोग मान लेते हैं। इसका बार यहाँ पर, तो इसे हम लोग जो क्वेश्चन में दिया गया इसे एक्स मान लेते हैं। अब जितने अंक पर हमारा पीछे बार लगा होता है उतने ही जीरो के साथ यहाँ पर गुणा करना पड़ता है। तो नाइन अंक है, यानी दस की घात नौ से हमें गुणा करना पड़ेगा। दस की घात नौ एक्स दोनों तरफ करेंगे, इधर भी दस की घात नौ से गुणा करेंगे, दशमलव नौ अंक खिसक जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा four three one two three four five six seven eight nine. यहाँ दशमलव लगेगा, दशमलव के बाद हम यहाँ पर बार हटाएंगे, इसी अंक को दोबारा उतारेंगे, तो one two three Four five six seven eight nine इस प्रकार से ये हमारा आ जाएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर हम लोग करते क्या है, यहाँ पर इसमें से इसको घटा देंगे, यानी कि ये समीकरण हमारा दो हो जाएगा, ये समीकरण एक हो जाएगा। तो समीकरण दो में से, समीकरण दो में से समीकरण एक को घटा दिया जाएगा। तो यहाँ पर हम घटा देंगे तो इस प्रकार से ये हमारा दस की घात नौ का मतलब है, साथ में यहाँ पर नाइन ज़ीरो लगे हुए हैं। कितने ज़ीरो लगे हुए हैं? नाइन ज़ीरो यहाँ पर लगे हुए हैं। तो इस प्रकार से हमारा ये हो जाएगा। तो जब इसमें में से हम इसे घटाएंगे, यानी कि हमारा दस करोड़ हो जाएगा, दस करोड़ एक्स में से एक एक्स घटाएंगे तो यहाँ पर हमारा नाइन नाइन करके आएगा नाइन टाइप। तो इस प्रकार से हम इसे लिख देते हैं, नाइन टाइम इस प्रकार से लिखेंगे, ये एक्स बचेगा। साथ ही साथ इसको हम घटाएंगे, यहाँ पर बार हटा दें तो इसी चीज़ को हम दोबारा उतार सकते हैं, one two three four five six seven eight nine. और इसमें में से इसको हम घटाएंगे तो यहाँ पर हमारा इस प्रकार से आ जाएगा four three one two three four five six seven eight nine point. इसी के साथ में हमारा है one two three four five six seven eight nine. इसमें में से हमें घटाना है इसको, यानी कि यहाँ पर दशमलव के साथ में हम लोग रखेंगे यहाँ पर, इसके पहले फोर्टी थ्री है और पीछे है one two three four five, यहाँ से हम रखेंगे सिक्स, यहाँ पर five six seven eight nine. तो जब इसे हम घटाएंगे तो ये तो हमारा घट के ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पर दशमलव रहेगा और यहाँ पर जब हम घटाएंगे तो नाइन में से यहाँ पर थ्री चले जाएंगे, यहाँ पर सिक्स आ जाएगा और यहाँ पर हमारा फोर आ जाएगा और यहाँ पर हमारे ये सेम टू सेम रहेगा। तो इस प्रकार से हम लोग इसे लिख देते हैं। तो इस प्रकार से ये हमें प्राप्त हो जाएगा। यहाँ पर दशमलव के बाद ज़ीरो का कोई मतलब नहीं है। तो इस प्रकार से यदि यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकालें तो एक्स is equal to हो जाएगा four three one two three four five six seven four six upon यहाँ पर हो जाएगा नाइन नाइन नाइन, साथ ही साथ nine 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 nine. इस प्रकार से ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हर का गुणनखंड करेंगे तो हर के गुणनखंड में दो गुणे पाँच का रूप नहीं होगा, दो गुणे पाँच का रूप नहीं होगा, इसमें दो और पाँच नहीं होगा क्योंकि यह नाइन नाइन करके आया है। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो जाता है। इस प्रकार से प्रश्नावली 1.4 आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट प्रश्नावली को कवर करेंगे। Thank you.